बोचपुर जिले का एक मात्र ISO माना कुपादी से नवाजा जाने वाला सदर अस्पताल आज फिर से एक बार विवादों के साई में है आरा के सदर अस्पताल में शुकरवार को SNCU में सुभा से दो बच्चे काल के गाल में समा गई है अब वज़ चाहे जो भी हो परिजनों ने अस्पताल प्रशासन पर आरोप लगाया है कि डॉक्टर की लापरवाही के वज़ से बच्चों की मौत हुई है परिजनों ने बताया कि सुभा से एक एक कर पांच बच्चों की मौत हो चुकी है जबकि अस्पताल प्रशासन ने दो बच्चों के मरने की पुष्टी की है बच्चों की मौत के बाद परिजनों ने जम कर अस्पताल परीसर में जम कर बवाल काटा है जबकि हंगामा होता देख अस्पताल कर्मी SNCU छोड़ कर भाग खड़े हुए वही बच्चों की मौत को देखते हुए कई लोगों ने अपने बच्चों को SNCU से बाहर निकाल लिया और इलाज के लिए बाहर लेकर चले गए परिजनों ने अस्पताल प्रशासन पर आरोप लगाया कि SNCU के नाम पर केवल यहां खाना पूर्टे की जाती है इलाज के नाम पर कोई चिकित सक उपलब्द नहीं रहता है वाज़ खान पर कर रहा थे तो कई तो हम थी कर दे रहे ताप अपना पाच लेथे जिए तक अब लेके आए ते लेटे लेटे लेटे, वापस लोग देगी एथा दो बंडे के बाद में, रात को तीन वजय करी तभी तब यह तिर इचके बिगड़ गया, तो लागार की ते लेट हम अक्षिजा दिवा आज तक कल तक तक एथी था, कल अज तक तक एथी था, कलम सूबा से भी बोर एथी कर हम दूसरे जाएंगे, इसके बाद बोले कि अस्तिती चीख है कुछ, अनमर्जनसी में है, एक्ति करके इसे करते करते में लोग हम उपको छोड़ा नहीं है, आज तक एक्तिती है, तो आज भी नहीं एक्ति करें, इसके बाद में बंदर या भं गए, तो हमारे एक्ति पे र अनमर्टे के अंदर गे, छे बच्चे मरें, वहीं एक बच्चे के परिजन ने कहा कि सभी डॉक्टर अपना-पना क्लीनी खोले हुए है, ऐसे में सही से सरकारी अस्पताल में इलाज नहीं हो रहा है, तो आज पर्सों से भरती हुई है, आज खुश्चुस पड़ा कांसलि में यहीं वरा कि इसको बाहर ले जाए है, यहां ट्रीट्मेंट उपना अच्छा नहीं हो पाएगा, वेंटिलेस्ट, ऑक्सिजन का क्रमी है, वेंटिलेस्ट का क्रमी है, और हमारे जहां तक जंकारी में आर्दस बच्चु का अनका लग रहा है, यहां सेफ है इलाज कराना हाला कि इस पूरे मामले पर अस्पताल प्रशासन ने अपना बचाव करते हुए कहा कि जिन बच्चों की मौत हुई है, उनके सिथी काफी गंभीर थी, और उनको पहले ही रेफर किया जा चुका था मेरे दौरा देखा गया है, मेरे दौरा टाइमली इंको इंको इनको किया गया है, उस समय जो भी समय लगे, वो हम लोग नहीं कर सकते हैं, यहां पना हम 喇ंके था उसके बार भी यह बच्छा निकलने के बाद भी बच्चा सांस रूब दिया, इससे आगे कुछ निया, मतलब मैंने ट्रीटमेंट के बारे में आपको बताया दहिए जो एसेंसियो है यह ऐसें सिर्योस बच्चों के लिए है कि ऐसे बचे जो जर्म लेते हैं या तो 10 सव आसा जासाम सभाहत और एक यह दो 1 परसन बच्चों की सिथी जो है वह उउसày बच्चों के लिए शी सो बना गुदाया है. जितने जिन्य देख रहे हैं आज पूसके बच्चे होग उसने आछ। यहां दसक्रीड होगे जान हैं लेकिडि अइसा संभव एहां referenced walking 10 तो मॉर्टालिटी उसमें घर All बच्चों की मौत का ये कोई पहला मामला नहीं है इससे पहले भी यहाँ पर आक्सीजन और इसी की खराबी की वजह से कई बच्चों की जाने जा चुकी है सवाल उठता है कि बार बार हो रही इस घटना के बाद बिहार सरकार इस पर कोई कारेवाई क्यों नहीं कर रही क्या सरकार के लिए एक दू बच्चे की मौत कोई घटना नहीं है यह सरकार स्वास्त सेवा देने में नाकाम हो रही है पंजाब के स्री टीवी के लिए बोचपुर से राकेश कुमार की रिपोर्ट यह से जात का मसीन है जो खराब है किया इससे हमिख्या करने का काम क्या किया हैं किया स्वास्त मंतरी करने का क्या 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 क्य तुमाउ चीजे की जयां चौर फिवस्ता जब करेगा तो उससी से पता चलेगा कि स्वास्त भाग में कितना लूट लाठोड़ा दमाई कहां से आ रही है दमाई की क्या ववस्ता है यह सभी जो है कि विवस्ता अच्छी नहीं है जिसके कारण विहार के गरीबों का इस्तिति बस से बत्तर इस्तिति बन गई है और उनके अच्छी नहीं है कहीं वो गैस लेकर के जा रहा है यहीं बिहार में हो रहा है यह विवस्ता भीकुर खराब है यह दूस्त करना चाहिए यह काफी अच्छी होस्पेटर है और बस उसमें थोड़ी सुझान की जर्वत है जैसे दलाल आजाए कि वह कॉमन मैंक को काफी आईपी ट्रीटमेंट लोगों जो आते हैं उनको ट्रीटमेंट के लिए वो सब डॉक्टर ज्यादा इंवाड है पीमच में इमर्जंसी विवाग में साइध ही एक आधर डॉक्टर होते होंगे दीन भार में 24 घंडे में एक आधर रॉन लेते होंगे मेरे ख्याल से तो एक विजिट किया इस किसी भी पेसेंट के वारे में अखिक पुचा नहीं हमेश जूनियर डॉक्टर में भी एक दिन 24 घंटा में एकाध बार आकरके आपना देख चले गा है तो आसी बात नहीं है कि डॉक्टर नहीं है दवाए नहीं है और व्युवस्था ठीक नहीं है लेकिन ट्रीटमेंट जिस मकसद के लिए PMCH है वह मकसद कभी पूरा हो ही नहीं पाएगा इस्थिति में तो कभी हो ही नहीं पाएगा मंद्री आएंगे जाएंगे वदद्दे रहेंगे लेकिन इनका कारेकर जो करने का जिरुआ का मिसेंरी सिस्टम में बहुत ही खड़ाव है लेकिन इसमें कुछ खामिया है कि मतलब यह है कि बूरी तरह से दलालों के चंगुल गया है जितने बड़े-बड़े डॉक्टर हैं सब प्रप गंडर दवा लिखते हैं कोई मल्टी नेशनल कंपनी के नहीं लिखते हैं जिसे मरीद को यहां वहां काफी परसानी उठाने प अब बड़े बड़े जो भी मरीद वहां आते जाते हैं काफी परसानी होई सामना करना पड़ता है आए दिन बच्चे मरते रहते हैं को इसका देख बाल का इलाज नहीं है डाक्टर भी कन्नी काटते रहते हैं यहां कोई सम्चित बेश्ता नहीं है इसका गोरु पेच्छा होता है मड़ियों को लोगा प्राइबेट के लिए है जब भी आया तो कभी डाक्र नहीं हृते हैं तो कभी दावा पर देने वाले आप्णर पर लोग नहीं हृता है अब फिलाहाल में कुछ दिन पहले बच्चा चोरी हो गया था और उसके पहले से शेया वहां के बेवस्त पर देखा जाए तो किसी परकार कोई सब्सक्राइब नहीं मिलती है सिर्फ एक देखावा है कि सरकारी अस्पताल और सदर अस्पताल खाली नाम करा गया है किसी पर दोड़ा नहीं की यहां पर आपको जुवस्ताने हैं सदर वस्ताल में पूरी तरह से पूर बिवस्ता है